हाय स्टूडेंट्स, तो आज हम जो लेके आए हैं बड़ा ही बेनिफिशियल आप लोगों के लिए ये वीडियो रहने वाला है। इसके अंदर हमने सारा शैक्षणिक प्रबंध और प्रशासन जो भी अपने REET लेवल फर्स्ट और सेकंड में पूछा जाएगा वो क्लियर है। साथ ही साथ ये फर्स्ट ग्रेड के लिए भी इम्पोर्टेंट रहेगा और सेकंड ग्रेड के लिए भी, टीचिंग एग्जाम के लिए बेनिफिशियल वीडियो है। और एक ही वीडियो में हम सारा कंटेंट इसका देख लेंगे। यहाँ पे अपन किसका, शैक्षणिक प्रबंध एंड प्रशासन का। तो चलिए फिर देखते हैं कि प्रबंध की शुरुआत और या फिर विकास कहाँ हुआ। इंग्लैंड और औद्योगिक क्रांति हुई इस वक्त, ठीक है। प्रबंध, शैक्षिक प्रबंध की शुरुआत अमेरिका में हुई। प्रबंध की शुरुआत, सिर्फ प्रबंध की बात है, इंग्लैंड से। और शैक्षणिक प्रबंध की अगर बात की जाए तो अमेरिका में। आधुनिक प्रबंध का जनक किसे माना जाता है? हेनरी फेयोल को। हेनरी फेयोल को। इसके कुछ अपन सिद्धांत वगैरह भी देखेंगे। <clears throat> शैक्षणिक प्रबंध का जनक किसे माना जाता है? आधुनिक का हेनरी फेयोल, शैक्षणिक का लूथर गुलिक, शैक्षणिक का लूथर गुनिक गुलिक। शैक्षणिक शैक्षिक प्रबंध में नियोजन का जनक लूथर गुलिक। और उसके बाद में हम देखेंगे संगठन का मस्तिष्क प्रबंधन को, विद्यालय का मस्तिष्क प्रधानाचार्य को, संगठन का प्रबंधन विद्यालय का प्रधानाचार्य, आधुनिक प्रबंधन हेनरी फेयोल, शैक्षणिक प्रबंध लूथर गुलिक, शैक्षणिक संबंध प्रबंधन में नियोजन का जनक भी किसे का माना जाता है? लूथर गुलिक को ही माना जाता है। चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे पी ओ सी सी सिद्धांत दिया है किसने? हेनरी फेयोल ने। किसने? हेनरी फेयोल ने। तो इसके बारे में हम देखेंगे, बात करेंगे कि हेनरी फेयोल क्या कहता है। हेनरी फेयोल कहता है पी से मतलब क्या है इसका? प्लानिंग। नीचे से देखते हैं, पी से प्लानिंग, ओ से ऑर्गेनाइजेशन संगठन, कमांड से निर्देशन, कंट्रोल नियंत्रण और कोऑर्डिनेशन समन्वय। तो नियोजन, संगठन, निर्देशन, नियंत्रण, समन्वय। नियोजन, इनका क्रम भी पूछ लिया जाता है। तो नियोजन, संगठन, निर्देशन, नियंत्रण, समन्वय। नियोजन, संगठन, निर्देशन, नियंत्रण और समन्वय। अब बात करते हैं लूथर गुलिक की। तो लूथर गुलिक ने जो सिद्धांत दिया है अपना, उसके अंदर इसने क्या कहा है? पोस्ट कोर्ब, पोस्ट कोर्ब। तो नियोजन, संगठन, नियुक्ति, निर्देशन। नियोजन, संगठन, नियुक्ति, निर्देशन, ठीक है, याद हो जाएगा। समन्वय, प्रतिवेदन, बजट। समन्वय, प्रतिवेदन, बजट। पहले नियोजन किया जाएगा, फिर संगठन में होगा और नियुक्ति की जाएगी उसके लिए, फिर निर्देशन दिया जाएगा और उसके अंदर समन्वय होगा सबका, एक दूसरे की हेल्प करेंगे, और प्रतिवेदन रिपोर्ट प्रस्तुत की जाएगी और बजट का निर्माण किया जाएगा। तो ये किसका हो गए, किसने दिए हैं? लूथर गुलिक ने। और इसके फोर पी एस हैं। क्या है? फोर पी एस सिद्धांत। लूथर गुलिक ने जो संगठन बनाया है उसमें प्रोसेस, पर्पज और प्लेस और पर्सन, ठीक है। तो व्यक्ति हो गया, स्थान हो गया, प्रक्रिया हो गई और उद्देश्य हो गया। हिंदी में देख लेते हैं एक बार। व्यक्ति, स्थान, उद्देश्य और एक क्या रह गया? प्रक्रिया। ठीक है, ये चार पी एस हैं, process, purpose, place, person, process, purpose, place, person. ये किसके हैं? लुथर गुलिक के। और लुथर गुलिक ने क्या बताया है? हेनरी फ्योल की एक बात करते हैं। हेनरी फ्योल ने तीन तत्व दिए हैं। क्या तीन तत्व? किसके? समन्वय के। समन्वय के इसने तीन तत्व दिए हैं। उसमें क्या है? एक तो संतुलन, दूसरे की हम बात करें समय निर्धारण, ठीक है, तीसरे की अगर हम बात करें तो यहाँ आ जाएगा विलयन। ठीक है, ये तीन तत्व किसने दिए हैं? हेनरी फ्योल ने दिए हैं। और उसने पी ओ सी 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 बताया है, तो इसका मतलब नियोजन, संगठन, निर्देशन, नियंत्रण, समन्वय। इसमें देखना, थोड़ा सा देखना, इधर ध्यान देना, नियोजन, संगठन, नियुक्ति, इसमें क्या नियोजन, संगठन, निर्देश है, क्या है निर्देश, और फिर नियंत्रण आता है उसके अंदर। तो इतना थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा, कंफ्यूज करने के लिए ऐसे दे दिया जाता है। अब लुथर गुलिक ने जो बताया अपना पोस्ट कोर्ब, उसमें उसने दस क्या दिए हैं, सिद्धांत दिए हैं। किसके? संगठन के, संगठन के सिद्धांत दिए हैं। एक बार मैं बोल के ही बता देती हूँ। पहले सिद्धांत में उसने कहा है कार्य विभाजन के बारे में, फिर विभागीय संगठनों के आधार के बारे में, फिर पद सोपान के बारे में, समन्वय के बारे में, फिर विकेंद्रीकरण के बारे में, शो उद्देश्य के बारे में, आदेश की एकता के बारे में, लाइन एंड स्टाफ के बारे में, प्रत्यायोजन के बारे में और नियंत्रण का क्षेत्रफल के बारे में। तो ये था किसका? लुथर गुलिक का। अपन को इतना ही याद करना है, जो मोस्ट बातें हैं वो अपन पढ़ते जा रहे हैं। फिर देखिए जे हार्टले को, किसको? जे हार्टले को। ये कहता है इनपुट, पहले कोई भी प्रबंधन होता है तो उसके अंदर कोई फर्नीचर वगैरह, भवन, खेल सामग्री, ये सब चीज़ें होनी ज़रूरी है, उसके बाद ही उन पे क्या होगी, प्रोसेस होगी। तो देखिए ध्यान रखिए, मैंने इनपुट में क्या बोला है, भवन, खेल सामग्री के होंगे तभी खेल वगैरह हो पाएंगे, मैदान होंगे तभी तो शिक्षक, प्रशासक ये सब होंगे, ये इनपुट होंगे तभी उनकी प्रोसेस होगी, और जब प्रोसेस होगी तभी उनका आउटपुट होगा। तो आउटपुट में क्या निकलेगा फिर? प्रशासकीय उपलब्धियाँ, तर्कपूर्ण चिंतन और प्रबंधकीय नियंत्रण, ये सब इसके अंदर आएगा। फिर देखते हैं शैक्षिक प्रशासन। तो शैक्षिक प्रशासन केंद्र स्तर पर देखिए, उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में राज्य सूची का विषय कब? चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, इंदिरा गांधी समवर्ती सूची। अब बताइए इससे आपको कुछ समझ में आ रहा है क्या? तो देखिए एक बार फिर पढ़िए इसको ध्यान से। उन्नीस सौ छिहत्तर में ये किसका विषय था? ये राज्य सूची का विषय था उन्नीस सौ छिहत्तर में। और कब? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में इंदिरा गांधी जो सरकार थी उसने क्या किया, इसको राज्य सूची से निकाल के किस में डाल दिया? समन समवर्ती सूची में डाल दिया। कब? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को इसको डाल दिया गया समवर्ती सूची में। फिर उन्नीस से पहले की शिक्षा जो थी उसका केंद्र कौन था? शिक्षा मंत्रालय था। उसका केंद्र कौन था? शिक्षा मंत्रालय इसका केंद्र था। बाद में मानव विकास मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंदर, अंडर में ये चला गया, ठीक है। उन्नीस में सबसे पहले शिक्षा के लिए जो केंद्र था वो शिक्षा मंत्रालय था। उसके बाद में उसे मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंदर डाल दिया गया। कब? सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सॉरी, सत्रह अगस्त दो हज़ार बीस को। फिर देखो, और किसने? रामनाथ कोविंद ने इसे वापस क्या किया? फिर किसमें डाल दिया? फिर वापस शिक्षा मंत्रालय में डाल दिया। देखो उन्नीस में ये किसके अंदर था? शिक्षा मंत्रालय में था। फिर इसको किसमें डाला गया? मानव संसाधन विकास के अंदर डाल दिया गया, ठीक है। और उसके बाद में सत्रह अगस्त 2020 को रामनाथ कोविंद ने पुनः इसे M H M R H D में मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंदर डाल दिया गया। अब देखिए इसकी बात करें केंद्र स्तर पर तो पहले क्या होता है? शिक्षा मंत्रालय होता है। क्या होता है? शिक्षा मंत्रालय, फिर शिक्षा विभाग और फिर विभाग विभिन्न अभिकरण। अब देखिए एनसीईआरटी, ध्यान से सुनिएगा मैं एनसीईआरटी के बारे में क्या बोल रही हूँ। एनसीईआरटी राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद और S C S W B केंद्रीय समाज कल्याण मंडल, केंद्रीय समाज कल्याण वेलफेयर बोर्ड, ऐसा हो गया है ना, केंद्रीय समाज कल्याण मंडल। सी एस I R क्या है? वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद, वैज्ञानिक साइंटिस्ट एंड रिसर्चर, ठीक है, ये समझ लेना। Council of scientific and industrial research, council of scientific and industrial research. फिर इसकी नीपा की बात करते हैं, जिसको बाद में न्यूपा बना दिया गया है। उसकी क्या है? National institute of educational planning and administration, educational planning and administration. अब आती है बात किसकी? एन सी टी ई की। तो ये क्या है? ये है national council for teacher education, national council for teacher education, national council for teacher education. C A B E CAB क्या है? Central advisory, central advisory board of education, central advisory board of education. उसके बाद में हम ए आई सी ई ई की बात करेंगे तो ये क्या है? All India council for elementary education, all India council for elementary education. फिर बात करते हैं A I C E C S E की, तो ये क्या है? अखिल भारतीय माध्यमिक, ये तो क्या हो गया था एलिमेंट्री और ये हो गया क्या सेकेंडरी, एलिमेंट्री और सेकेंडरी। यूजीसी क्या है? University Grant Grants Commissions, University Grants Commission. A I C T E क्या है? देखिए अखिल, इंग्लिश में देखते हैं, All India Council for Technical Education. देखो ये देखिए तीन नाम सिमिलर हैं, एलिमेंट्री एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन और टेक्निकल एजुकेशन। और फिर देखिए बात करते हैं N C R H E की, तो ये क्या है? National Council for Rural Higher Education, National Council for Rural Higher Education के लिए ये किसके अंदर में काम करेंगे? केंद्र सरकार के अंडर में काम करेंगे। अब बात आती है राज्य स्तर पे, तो राज्य स्तर पे शिक्षा विभाग देखिए, शिक्षा सचिवालय है जयपुर में, शिक्षा सचिव, ठीक है, और इसके अंदर काम कौन करता है? शिक्षा सचिव। और शैक्षिक नीतियों को क्या करता है? ये बनाता है और उसको लागू करता है। तो ये विभाग किसके हैं? शिक्षा सचिवालय के विभाग हैं। शिक्षा सचिवालय के अंदर में कि कहाँ है ये? जयपुर के अंदर है। शिक्षा सचिव इसमें काम करता है, नीतियों को बनाता है और लागू करवाता है। निर्देशालय में कहाँ, निर्देशालय है कहाँ? बीकानेर में। काम कौन करता है? निर्देशक काम करता है। क्या करता है? नीतियों की पालना करवाना, विद्यालय और राज्य सरकार के बीच तालमेल बनाना, ये काम कौन करता है? निर्देशालय यहाँ पे ये काम करता है। और फिर स्थानीय स्तर पे देखें तो जिला स्तर पे, पंचायत समिति स्तर पे और ग्राम पंचायत पे। तो देखो जिला स्तर पे कौन हो जाएगा? मुख्य कार्यकारी अधिकारी हो जाएगा ये, मुख्य मुख्य कार्यकारी अधिकारी हो जाएगा ये, ठीक है। फिर ये कौन हो जाएगा? जिला प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी, ठीक है, जिला प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी। फिर ये ब्लॉक प्रारंभिक एलिमेंट्री शिक्षा अधिकारी हो जाएगा और ये पंचायत, ठीक है, शिक्षा अधिकारी हो जाएगा। इधर सेम यही विकास अधिकारी, बीडीओ कौन होता है? विकास अधिकारी हो गया। पीडीओ कौन हो गया? पंचायत विकास अधिकारी हो गया, ठीक है, पंचायत विकास अधिकारी। समझ में आया? जिला परिषद में मुख्य कार्यकारी सीईओ, बीडीओ, पीडीओ और प्रारंभिक शिक्षा विभाग के अंदर D D D E E O, B E O और पीईईओ। अब हम बात करते हैं कुछ सिद्धांतों की, इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट रहते हैं वो क्या है। यहाँ पे हम देखेंगे कि जो शुम्पीटर प्रबंध को वृद्धि का इंजन कहा है इसने, Schumpeter Joseph A Joseph A Schumpeter कहते हैं प्रबंध को किसके क्या कहते हैं? वृद्धि का इंजन कहते हैं। पीटर ड्रकर क्या कहते हैं? संगठन का जीवन रक्त कहते हैं। फेयोल क्या कहते हैं? प्रशासन प्रक्रिया पिता जनक है, प्रशासन प्रक्रिया पिता जनक है। प्रबंधों के सिद्धांतों का जनक हेनरी फेयोल, प्रबंधों के सिद्धांतों का जनक हेनरी फेयोल, और इसीलिए हेनरी फेयोल को आधुनिक प्रबंधन का जनक भी कहा गया है। सही बता रही हूँ क्या मैं? आधुनिक का ही जनक बोला गया है कि किसको? हेनरी फेयोल को, आधुनिक प्रबंधन का। और शैक्षणिक प्रबंधन का किसे बोला गया है? लूथर गो, लूथर गुलिक को। संगठन का जेड सिद्धांत प्रतिपादन एल उर्विक किसने किया? जेड सिद्धांत प्रतिपादन किसने किया? एल उर्विक ने किया। हुमायूं कबीर ये क्या कहते हैं? विद्यालय को सामुदायिक जीवन की अभिव्यक्ति कहा है। विद्यालय को सामुदायिक जीवन की अभिव्यक्ति कहा है किसने? हुमायूं कबीर ने। पुस्तकालय समय सारणी को विद्यालय का स्पार्क प्लग, स्पार्क प्लग किसको? समय सारणी का किसने कहा है? बी सी रॉय ने, प्रोफेसर बी सी रॉय ने समय सारणी को विद्यालय का स्मार्क स्पार्क प्लग कहा है। पुस्तकालय आंदोलन का जनक सियाजी गाय गायकवाड़। पुस्तकालय आंदोलन, देखिए चीज़, पुस्तकालय आंदोलन का जनक कौन? सियाजी गायकवाड़। और एक और है फ्रोबेल, क्या नाम लिया मैंने? फ्रोबेल। फ्रोबेल क्या कहते हैं? विद्यालय को बालकों का उद्यान कहते हैं, बालकों का उद्यान कहते हैं। तो जो भी इम्पोर्टेंट बातें थी वो मैंने बता दी। और इनके अगर क्षेत्र की बात की जाए किसके शैक्षणिक की, तो वो किस किस के क्षेत्र के अंदर होता है? उत्पादन में, ठीक है, उत्पादन प्रबंधन, क्रय प्रबंधन, कार्यालय प्रबंधन, उत्पादन क्रय कार्यालय, वित्तीय और सेवा वर्गीय, सेवा वर्गीय विकास, सेवा वर्गीय विकास प्रबंधन, संस्थापन, संस्थापन, ये इसके क्षेत्र हैं। संस्थापन, परिवहन और वितरण, परिवहन और वितरण, ये क्या है? इसके नौ क्षेत्र हैं। उत्पादन कार्य कार्यालय वित्तीय, उत्पादन कार्य क्रय कार्यालय वित्तीय, सेवा वर्गीय विकास, संस्थापन, परिवहन, वितरण, ये इसके क्या हैं? क्षेत्र हैं। अब हम बात करेंगे, थोड़ी सी हम देख लेते हैं कि शिक्षण के अंदर है ना सत्तावादी और प्रजातांत्रिक अंतर होता है शिक्षण के अंदर। तो वो क्या होता है, सुनिए ध्यान से कि जो सत्तावादी स्तर है ना उसके अंदर शिक्षक केंद्रित होता है और प्रजातांत्रिक के अंदर बालक केंद्रित होता है, ठीक है। इसमें जो सत्तावादी है, इधर थोड़ा सा देख लेते हैं, एक पेज ऐड करके हम, सत्तावादी और प्रजातांत्रिक, प्रजातांत्रिक, ठीक है। इसके अंदर तो शिक्षक केंद्रित होता है और इसके अंदर बालक। इसमें रटने पे बल दिया जाता है और इसमें रटने पे बल नहीं दिया जाता। इसमें विद्यार्थियों की भागीदारी कम होती है और इसमें विद्यार्थियों की ज़्यादा होती है, ठीक है, भागीदारी विद्यार्थियों की। और इसके अंदर क्या होती है, सीखने के प्रति रुचि कम होती है, विद्यार्थी की रुचि कम होती है और इसमें ज़्यादा होती है। और अगर बात की जाए तो रुचि आदत आदतों और जो भी प्रवृत्तियां हैं उनकी जो क्षमताएं हैं उनको ध्यान में रख रख के शिक्षण नहीं करवाया जाता और इनमें ये सब देखा जाता है। ये क्या है, नियंत्रण करता है एक तरीके से, क्या है, नियंत्रण करता है एक तरीके से ये। और ये क्या है, मार्गदर्शक है, मार्गदर्शक है ये, ठीक है। और ये व्यक्तिगत शिक्षण को महत्व नहीं देते और ये व्यक्तिगत शिक्षण को महत्व देते हैं। ये डिफरेंस है किसके अंदर? शिक्षण का सत्तावादी स्तर और प्रजातांत्रिक स्तर। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं किसकी? संपूर्ण गुणात्मक प्रबंध की, T Q M, total quality management, संपूर्ण गुणात्मक, संपूर्ण गुणात्मक प्रबंधन की। ये काफ़ी लंबी वीडियो जाने वाली है और सारे इम्पोर्टेंट हम इसके अंदर देख लेंगे। तो एक बार अगर जो देख रहे हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। जनक कौन है? W Edwards Deming. T Q M का जनक डब्ल्यू एडवर्ड्स डेमिंग उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर अवधारणा के प्रतिपादन अमेरिका में हुई, ठीक है। अवधारणा की प्रतिपादन कहाँ हुआ? अमेरिका में। कब? 1980 में। कब हुआ? 1980 के अंदर। और इसके अंदर क्या है? तीन शब्द हैं, ठीक है। वो तीन शब्द कौन से हैं? संपूर्ण, ये यही है, संपूर्ण, गुण, गुणात्मक और प्रबंधन। ये किसके अंदर है? टी क्यू एम के अंदर। इसमें इसमें क्या होता है कि गुणवत्ता देखी जाती है किसकी? शिक्षा की, और उसके बाद प्रबंध किया जाता है उसके बारे में। और संपूर्ण शब्द को अब हम इस तरीके से देखेंगे कि उत्पाद की उत्कृष्टता या श्रेष्ठता का, ठीक है, उत्कृष्टता या श्रेष्ठता हम कह सकते हैं, ठीक है। ये देखता है कौन? टी क्यू एम। अब देखते हैं गुणवत्ता, तो निरीक्षण करते हैं, फिर गुणात्मक नियंत्रण, फिर गुण, गुणवत्ता आश्वासन और फिर संपूर्ण गुणात्मक प्रबंध करते हैं। इनके कार्य क्या क्या हैं वो भी देख लीजिए थोड़ा सा कि ये क्या करता है। निरीक्षण में निम्न स्तर का होता है ये निरीक्षण, कैसा? निम्न स्तर का। और डिटेक्शन होता है कौन? गुणवत्ता नियंत्रण, डिटेक्शन, डिटेक्ट किया जाता है इसके अंदर। गुणवत्ता आश्वासन क्या होता है? प्रिवेंशन किया जाता है इसके अंदर। क्या किया जाता है? प्रिवेंशन किया जाता है। संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन में क्या होता है? फिर निरंतर सुधार किया जाता है और फिर उसमें सबसे उच्च स्तरीय प्रबंधन किए जाते हैं, उच्च स्तरीय प्रबंधन किए जाते हैं और ये सबसे अच्छा तरीका है। और टी क्यू एम का क्या देखेंगे हम कि किस प्रकार इसको चार भागों में बांटा गया है। प्लान, फिर डू, फिर चेक करो, एक्ट करो, ठीक है। Plan do check act, plan do check act क्या है ये? टी क्यू एम प्रक्रिया को चार भागों में बांटा गया है वो है, और इसको क्या बोलते हैं? डेमिंग चक्र इसको बोला जाता है। तो I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। फिर देखिए अवधारणा आरंभ विकसित किसने की? डब्ल्यू एडवर्ड्स डेमिंग ने की। कब? 1980 के अंदर अमेरिका में हुई। सीर तथा लोजियर क्या कहते हैं? तीन आयाम है इसके, डिजाइनिंग, आउटपुट, प्रोसेस। तो इनपुट आउटपुट वाली बात हो गई ना। टी क्यू एम के मॉडल क्या क्या है? क्रॉसबी मॉडल है एक और एक डेमिंग मॉडल है। टी क्यू एम में दो मॉडल हैं, एक, एक तो कौन सा है?
क्रॉसबी मॉडल और एक डैमिंग मॉडल। एक हम देखेंगे इनके सहयोगी कौन थे, तो एक तो थे फिगेन बास, फिगेन बास और एक थे जुरान। एक कौन थे? जुरान। ये दो इनके क्या थे? सहयोगी थे। तो ये हमारा यहाँ पे टी क्यू एम के अंदर हम मोस्टली हमने देख लिया है। और थोड़ा सा एक चीज़ और देख लेते हैं, इसके तत्व कौन कौन से हैं। एक तो ये क्या होता है, ग्राहक केंद्रित होता है, ग्राहक केंद्रित होता है, सुनते जाइएगा ध्यान से। दूसरा नेतृत्व करता है, प्रोसेस तक पहुँच लगाता है, पहुँच और प्रणाली दृष्टिकोण। ये ना क्वेश्चन बड़े ही इजीली पूछे जाएँगे और इनसे आपका कवर भी हो जाएगा सब कुछ। निर्णय लेने के लिए दृष्टिकोण, निर्णय लेने के लिए, और ये कौन सा है, प्रणाली दृष्टिकोण है एक तरीके से। फिर इसमें आता है समाधान पर ध्यान देना, समाधान पर ध्यान देना। तो ये है इसके क्या तत्व है इसके, और इसका महत्व क्यों है, इसके अंदर क्या होती है, लागत में कमी आती है, ठीक है, और लाभ बढ़ता है, फिर उत्पादकता बढ़ती है, कम अतिरेक मतलब काम का दोहराव नहीं होता, दोहराव नहीं होता है इसके अंदर। और क्या होता है, नए नए नवाचार आते हैं इसके अंदर, ठीक है, निरंतर सुधार होता रहता है इन चीज़ों में। और क्या होता है, अच्छा प्रभावी संचार आता है इसमें, ठीक है। ये क्या है, इसके महत्व हैं। और क्या है, समग्र मतलब प्रबंध पे अच्छे से दृष्टिकोण होता है इसका, ठीक है, कि कैसे कोई काम कर रहा है। सद्भावना बढ़ती है इससे, क्या बढ़ती है, सद्भावना बढ़ती है इससे, ठीक है, कि गुणवत्ता मापक मानक इसका स्थापित किया जाता है इसके अंदर, ठीक है। तो हित का हितधारक जो हैं इनके, उनके लिए आकर्षण प्रोत्साहन इसके अंदर आता है। फिर अगर हम देखें कि <coughs> अब देखिए इसके अंदर लर्निंग प्लस में क्या होता है, लर्निंग प्लस में क्या होता है, तो लर्निंग प्लस में इसके अंदर अगर हम बात करेंगे तो एक तो होता है सिक्स सिग्मा सिद्धांत और एक होता है इसके अंदर बेंच मार्किंग, बेंच मार्किंग। तो देखिए क्या होता है इसके अंदर, सिक्स सिग्मा के अंदर क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। एक नई विधि है और सांख्यिकी विधि है, एक सांख्यिकी विधि है। इसके अंदर क्या पता लगाया जाता है कि कोई भी जो उत्पाद है, प्रोडक्ट है, उत्पाद है, उसका गुणात्मकता उसके उद्देश्य और लक्ष्य के कितने समीप है, ठीक है, उसके लक्ष्य और लक्ष्य और उद्देश्य के कितने समीप हैं, ये इसके अंदर देखा जाता है। और एक उच्च गुणवत्ता का मार्क इस पे लगाया जाता है, उच्च गुणवत्ता का मार्क इस पे लगाया जाता है। और ये जैसे इस सिद्धांत को कहाँ देख देख सकते हैं, मोटोरोला कंपनी ने विकसित किया था। विकसित किसने किया था, मोटोरोला कंपनी ने इसको विकसित किया था, जो कि फ़ोन की कंपनी है, फ़ोन आता है मोटोरोला का, है ना। बेंचमार्किंग क्या है? इसमें क्या होता है, एक मानक है ये, और इसमें उपयोग तुलना के लिए किया जाता है, ठीक है, उपयोग तुलना के लिए किया जाता है इसका यूज़। और इसकी गुणवत्ता सुधारने के लिए अलग अलग फील्ड में कंपनी क्या करती है, एक साथ काम करती है, सर्वश्रेष्ठ काम करती है, तो उस पर ये मार्क लग जाता है बेंच मार्किंग का। अब हम आगे बात करेंगे digital infrastructure for knowledge sharing and Diksha. क्या आ गई अब दीक्षा के बारे में हम बात करेंगे। दीक्षा राइस कब? पाँच सितंबर 2017 वेंकैया नायडू के समय उन्होंने ये स्थापित की थी। और राइस का मतलब क्या है? Rajasthan interference, Rajasthan interference for school education, Rajasthan interference for school education. फिर देखिए ये तो हो गया दीक्षा राइस के बारे में। इसका नाम क्या हो गया पूरा? Digital infrastructure for knowledge sharing. इसकी स्थापना कब हुई? कब हुई? पाँच अगस्त, पाँच सितंबर 2017 को, पाँच सितंबर 2017 को। और जो उपराष्ट्रपति थे, उपराष्ट्रपति कौन? वेंकैया नायडू के ने इसको लॉन्च किया था, इसने लॉन्च किया था। और इस ऐप में कितनी भाषाएं हैं? अठारह भाषाएं हैं। और इसका वाक्य क्या है? हमारे शिक्षक हमारे नायक, हमारे शिक्षक हमारे नायक। चार मूल सिद्धांत है, ओपन आर्किटेक्चर, ओपन लाइसेंसिंग, विविधता और ओपन सक्सेस और पसंद और स्वायत्तता। ये क्या है? चार इसके सिद्धांत है। तकनीक क्या है इसमें? सनवर्ड नामक एम I T licence प्राप्त ओपन सोर्स, ये इसकी क्या है? तकनीक है। ये क्या है इसकी तकनीक। और अब तक ये पैंतीस स्टेट और यूटीज़ के अंदर स्थापित कर दिया गया है। और इसके अंदर अगर हम बात करें तो कौन से पाठ्यक्रम चलते हैं? पाठ्यक्रमों की अगर हम बात करें तो इसके अंदर देखिए C B S E central board और N C E R T और S C E R T पाठ्यक्रम चलते हैं। और जो ई कंटेंट है ही तो ई कंटेंट के रूप में मिलते हैं। ठीक है, इतना यहाँ तक I hope आपको समझ में आया होगा। और इसने क्या किया था, मई 2017 में एक दीक्षा डिजिटल ऐप का निर्माण किया था। दीक्षा ऐप का निर्माण इसमें किया गया था। और इसमें कक्षा एक से लेकर बारह तक की जितनी भी अध्ययन सामग्री है सारी इसमें ई बुक्स के रूप में उपलब्ध मिलेगी और नोट्स वगैरह सब कुछ इसके अंदर मिलेंगे। और ये क्यों हुआ था शुरू?
कोरोना काल में ना ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड एक्सपेंड हुआ, इसका मतलब विस्तार काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर हुआ और इसकी गुण, और ये देखा गया कि शिक्षा की गुणवत्ता बनी रहे, इसलिए इसको कैसा प्लेटफॉर्म बना दिया, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म बना दिया, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म इसके अंदर बना दिया गया। इसमें हर तरीके की सुविधाएँ दी गई है। इसके अंदर क्या है कि जो पेरेंट्स हैं उनके साथ टीचर अपना अच्छे से कन्वर्सेशन कर सकते हैं ऑनलाइन ही, और जितने भी मतलब टीचर की जो प्रोफाइल वगैरह है सब कुछ इस ऐप से जुड़ा हुआ है। जितने भी असेसमेंट कंटेंट वगैरह, टीचर ट्रेनिंग वगैरह जो भी होती है वो सारी इसके अंदर होती है। और इसके अंदर मतलब कहते हैं ना T L M, teacher learning material भी इसके अंदर होता है, वीडियो लेक्चर्स भी उपलब्ध होते हैं, कभी देखो सूचनाएं भी आती है, समुदाय डैशबोर्ड उपलब्ध, सब कुछ इसके अंदर होता है। उसके बाद में हम आगे बात करेंगे किसकी, स्माइल की, ठीक है। Social media interference for learning, social media interference for learning engagement, ठीक है। अब देखिए ये क्या है। पहली बात तो एक ई कक्षा कार्यक्रम है जो लॉकडाउन के समय स्कूल्स वगैरह बंद हो गए थे तब इसका यूज़ शुरू हुआ। स्थापना देखो तीन चरणों में ये हो रहा है। तो पहला चरण कार्यक्रम 13 अप्रैल 2020, दूसरा 2 नवंबर 2020, 13 अप्रैल 2020, 2 नवंबर 2020 और फिर 21 जून 2021, 21 जून 2021, 13 अप्रैल और फिर नवंबर, 2 नवंबर और फिर 21 जून, 13 अप्रैल, 2 नवंबर, 21 जून। अब वाक्य क्या क्या है इसके? हर सवेरे नौ बजे हर घर स्कूल घंटी बजे। जो पहला स्माइल कार्यक्रम है उसका वाक्य क्या है? हर सवेरे नौ बजे हर घर स्कूल घंटी बजे। राज्य स्तर से प्राप्त सामग्री को पीईओ पंचायत का जो अधिकारी होता है पंचायत स्तर पर उसके ग्रुप में भेज, भेजा जाता है। राज्य स्तर से जो सामग्री होती है वो पंचायत स्तर पे जो अधिकारी होता है शिक्षकों का उनके ग्रुप में भेज दी जाती है। दो में क्या है? दो नवंबर दो हज़ार, देखिए दो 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 ही ज़्यादा आ रहे हैं ना, सारे दो दो ही हैं तो ये याद रखना। अप्रैल नवंबर जून, अप्रैल नवंबर जून, तेरह दो इक्कीस, तेरह दो इक्कीस याद हो गया होगा I hope. आओ घर में सीखे कार्यक्रम, आओ घर में सीखे कार्यक्रम। ग्रुप कैसे हैं इसमें? क्लास वाइज ग्रुप है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अंदर ग्रुप क्या है? क्लास वाइज ग्रुप है। और एक से लेके पाँचवीं तक तो मंडे को, ठीक है, जो होमवर्क दिया जाएगा, और छः से लेके एट तक मंडे और वेडनेसडे को वो होमवर्क दिया जाएगा। तो ये चीज़ें भी थोड़ी ध्यान रखना है इसके अंदर। और अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर क्या है, डिजिटल लर्निंग चूल्हा टीचर्स एंड चूल्हा पेरेंट्स, इसके अंदर क्या है, ग्रुप्स के नाम हैं, किसके अंदर, इसके अंदर, ठीक है। डिजिटल लर्निंग, चूल्हा टीचर्स और पेरेंट्स, याद रखिएगा ये, और पेरेंट्स, ये क्या है, ग्रुप के नाम है इसके अंदर। और इसके अंदर क्या है, होमवर्क का प्रिंट आउट भी टीचर से चेक करवाना पड़ता है, किसके अंदर, इसके अंदर। होमवर्क का प्रिंट आउट भी टीचर से चेक कराना पड़ता है, जिससे क्या है, पोर्ट पोर्ट फोलियो फाइल के अंदर लगाया जाता है, फिर उसको पोर्टफोलियो फाइल के अंदर इसको लगाया गया था। तो और इसको टीचर को कॉलिंग भी करनी पड़ती थी, ठीक है। कॉलिंग फॉर्म दिन कितने सप्ताह में दो बार फ़ोन करने पड़ते थे टीचर्स को, और इसका रिकॉर्ड भी टीचर्स को रखना पड़ता था। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं हम कि स्माइल तीन में क्या था। 21 जून 2021 आओ घर में सीखे दो कार्यक्रम, ठीक है, दो नंबर का कार्यक्रम था, तो इसको ज़ीरो टू, ठीक है, कार्यक्रम को घर में सीखे ज़ीरो टू कार्यक्रम नाम दिया गया, मल्टी मॉडल चैनल इसको बताया गया। और इसके अंदर क्या था, किसको बताया गया, इसको multi modal channel zero three कार्यक्रम को। सप्ताह में क्विज होंगे, मिशन ज्ञान ऐप इसके अंदर था, ठीक है। बेस्ट सात क्विज के आधार पर स्टूडेंट का आंकलन किया जाता था, सात क्विज के आधार पर स्टूडेंट का आंकलन किया जाता था। कब, अगस्त 2021 के अंत में किया गया था इसके अंदर। और क्या था, मिशन ज्ञान ऐप को भी इसके अंदर लॉन्च किया गया था, ठीक है। ये बात आती है तीन की। और इसके अंदर पंद्रह दिवस, पंद्रह दिवस में साला पो-, दर्पण पोर्टल में क्या होता है, विद्यार्थियों से संबंधित सारी एंट्री निश्चित करनी पड़ती है, ठीक है, पंद्रह दिवस के अंदर। अब I hope ये इतना लर्न हो गया होगा आपको अच्छे से। इसके अंदर वर्क कब देंगे, एक से पाँच तक तो हर सप्ताह में चार सब्जेक्ट में वर्क दिया जाएगा एक बार, ठीक है। हर सप्ताह में चार सब्जेक्ट में एक एक बार वर्क दिया जाएगा। छः से बारहवीं तक में क्या है कि सभी विषयों में दो बार वर्क दिया जाएगा। तो ये इसकी बात थी, किसके, स्माइल की बात। और इसके अंदर क्या है कि जो ग्रुप थे वो किस पे, व्हाट्सएप के जो ग्रुप थे उस पे ही क्विज होता था, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे और किसकी बात करेंगे कि हवा महल क्या है। तो हवा महल क्या है, अगर किसी को पता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। देखते हैं कितना नॉलेज रखते हो आप लोग। तो चलिए देख ही लेते हैं यहीं पे कि कोरोना के समय बच्चों का झरोखा हुआ करता था कौन, हवा महल। R S C E R T Udaipur द्वारा शुरुआत की गई है इसकी। कार्यक्रम पाँच, आज की कहानी, आज की कविता, किताब आज की, गतिविधि आज की, शिक्षक का कोना आज का, ठीक है। ये सब क्या है, पाँच कार्यक्रम हवा महल के अंदर होते हैं।
और देखिए हवा महल क्या है, हर्षित शनिवार कार्यक्रम है, मतलब शनिवार को ये कार्यक्रम किया जाता है। तीन के संदर्भ में और बात क्या है, पोर्टफोलियो फाइल तैयार की जाती है और करता कौन है, शिक्षक करते हैं, कक्षा अध्यापक करते हैं। और कक्षा अध्यापक ही क्या करेंगे, हर ग्रुप में वर्क डालेंगे और वो जो प्रधान होगा, संस्था प्रधान होगा, उनके क्या कार्य होंगे, वो शाला दर्पण पर क्या करेंगे, क्लास टीचर की मैपिंग करेंगे और जितने भी विद्यार्थियों का डाटा एंट्री का है उसको आदेश देंगे और उसको चेक करेंगे। अब हम नेक्स्ट देखेंगे शिक्षा वाणी। तो शिक्षा वाणी क्या है, शिक्षकों की वाणी। देखिए प्रारंभ कब हुई, 11 मई 2022 को, प्रसारण ऑल इंडिया रेडियो द्वारा। प्रसारण ऑल इंडिया रेडियो द्वारा। वाक्य क्या है, प्यारे बच्चों कान लगाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। मतलब क्या होगा, सिर्फ वाणी सुनाई देगी, रेडियो होगा, ऑल इंडिया रेडियो होगा, प्यारे बच्चों कान लगाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ, ठीक है। और जब विद्यालय बंद हो गए तो आकाशवाणी के माध्यम से इनको चलाया गया था। शिक्षा वाणी इस कार्यक्रम को नाम दिया गया। राज्य सरकार आकाशवाणी पर निःशुल्क स्लॉट उपलब्ध करवा रही थी, ठीक है। किस कौन करवा रही थी, केंद्र सरकार करवा रही थी हर राज्य सरकार को। फिर हम बात करते हैं सामग्री निर्माण कौन करता है, R S C E R T Udaipur करता है, उसके नेतृत्व में डाइट करता है। कौन करता है, डाइट करता है। डाइट के बारे में आगे पढ़ेंगे, हम चर्चा करेंगे। और देखो इसका समय क्या रहता है कि पंद्रह मिनट तो एक से दो तक की क्लास के बारे में, और क्या आएंगी, कार्टून वगैरह, मीना कहानी वगैरह आएंगी इनके अंदर। फिर पंद्रह से पैंतीस मिनट के अंदर तीन से आठवीं क्लास तक, ठीक है। और एक पाठ रोजाना करवाना है इनको। पैंतीस से पचपन मिनट में नौ से बारहवीं बारहवीं कक्षा के लिए आएगी। और कितने स्टेशनों पे चलती है ये, पच्चीस स्टेशनों पे, राजस्थान के पच्चीस स्टेशनों पे इसको चलाया जा रहा था। सही लिखा है क्या, स्टेशनों, ठीक है, स्टेशनों पे इसको चलाया जा रहा था। और कक्षा के अकॉर्डिंग मतलब रोजाना देखो ग्यारह से सुबह ग्यारह से ग्यारह पचपन तक, मतलब पचपन मिनट का कार्यक्रम है, पचपन मिनट इसको चलाया जा रहा था। तो ये बात हुई हमारी शिक्षावाणी की। याद रखिएगा स्थापना कब हुई, ग्यारह मई 2022 को, और प्रसारण ऑल इंडिया रेडियो। वाक्य प्यारे बच्चों कान लगाओ, बढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। अब बात करेंगे शिक्षा दर्शन की। तो शिक्षा दर्शन के बारे में प्रारंभ कब हुआ, एक जून 2020 को। शिक्षा विभाग R S C E R T Udaipur और यूनिसेफ तीनों के सहयोग से, एक तो शिक्षा विभाग और R S C R T और यूनिसेफ, इन तीनों के सहयोग से इस कार्यक्रम को चलाया जा रहा है। इनका क्रम क्या रहेगा, स्माइल, फिर शिक्षावाणी और फिर शिक्षा दर्शन। याद हो गया होगा स्माइल के बारे में हमने पढ़ा था, एक बार फिर से रिकॉल कर लीजिए। कब, तेरह अप्रैल 2020, 2 नवंबर 2020, 21 जून 2021 स्माइल, और शिक्षा का 11 मई 2022 और ये 1 जून 2020।
अब इसके अंदर ये तीनों मिलकर काम चला रहे हैं। दो स्लॉट में दूरदर्शन में यह कार्यक्रम प्रसारित किया जाता है। दो स्लॉट दूरदर्शन में यह कार्यक्रम प्रसारित किया जाता है। सामग्री का निर्माण निर्माण कौन करता है? एक्ोवेशन सेंट्रल स्क्वायर फाउंडेशन व टिक टैक लर्न। कौन करता है इसका निर्माण? ठीक है, सामग्री के लिए एक्वेशन सेंट्रल स्क्वायर फाउंडेशन और टिक टैक लर्न ने इनमें भागीदारी दी है अपनी। ठीक है, सामग्री निर्माण में समय कितना रहेगा इसके अंदर? एक सौ पचानवे मिनट का। कितना समय रहेगा? एक सौ पचानवे मिनट का। तो देखिए कैसे नौ से बारहवीं तक दो घंटे, ठीक है, साढ़े बारह से ढाई बजे तक चलेगा। ठीक है, साढ़े बारह से ढाई बजे तक इसके अंदर कार्यक्रम चलेगा। और क्या चलेगा, मतलब जो भी सामग्री है वो उसके अंदर पढ़ाई जाएगी प्रथम स्लॉट में। किसमें? प्रथम स्लॉट में। दूसरे में क्या है, तीन से सवा चार बजे तक, एक घंटे पंद्रह मिनट, एक से आठवीं तक के बच्चों को इसके अंदर पढ़ाया जाएगा। और इसके अंदर क्या है, पाँच, कक्षा पाँच के लिए कार्टून्स, पाँच के लिए कार्टून्स होंगे। और वैसे बात की जाए एक से आठ के लिए पिचहत्तर मिनट की पढ़ाई, ठीक है, पिचहत्तर मिनट भी आ सकता है यहाँ पे, not a big deal, ठीक है। तो याद हो गया होगा ये। इसका मतलब क्या है कि बच्चे घर बैठ के पढ़ाई करें, बच्चे घर बैठ के पढ़ाई करें। और क्या है वाक्य, क्या है, पढ़ाई के साथ मस्ती भी, बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ, बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, बढ़ते जाओ पढ़ते जाओ। तो ये इसका क्या था, वाक्य था। और इसके अंदर क्या था कि शनिवार को, शनिवार जब भी आएगा उसके दिन कैरियर और जीवन जो कौशल हैं, कला है, क्राफ्ट है, उनके बारे में इस कार्यक्रम में प्रसार बढ़ता जाएगा, प्रसार किया जाएगा। फिर हम बात करेंगे राजस्थान में शैक्षिक परिदृश्य की। तो आधुनिक शिक्षा का प्रारंभ 1818 के अंदर हुआ था। आधुनिक शिक्षा का प्रारंभ 1818 में अंग्रेजों ने क्या किया, राजस्थान की जितनी भी रियासतें थी उनके सहयोग में संधियां कर करके अंग्रेजी शिक्षा को संपर्क में लाए। लॉर्ड मैकाले, कौन? लॉर्ड मैकाले के वक्त 1835 में अंग्रेजी शिक्षा भारत में लागू कर दी गई थी। लॉर्ड मैकाले 1835 याद रखिएगा। और क्या बनाया था, राजकीय भाषा बनाया गया था। अजमेर के अंदर देखते हैं अंग्रेजी शिक्षा कैसे, 1819 के अंदर पादरी जावेज केरी, ठीक है, कौन थे, अधीक्षक थे। कौन थे, शिक्षा अधीक्षक थे अजमेर के, ठीक है, उन्हें नियुक्त किया गया। कब, उन्नीस, अठारह सौ उन्नीस में। अजमेर और पुष्कर के अंदर क्या खोले गए, अंग्रेजी स्कूल खोले गए, अंग्रेजी स्कूल खोले गए, ठीक है, अंग्रेजी स्कूल खोले गए। अठारह सौ बयासी में क्या था, भिनाय, ये भी कहाँ है? भिनाय व केकड़ी दो हैं, भिनाय व केकड़ी। इनके अंदर क्या हुआ? अंग्रेजी स्कूल खोले गए थे और 1831 में इनको बंद कर दिया गया था। 1831 में इनको बंद कर दिया गया था। फिर बात आती है कर्नल वोल्टर ने 1875 में मेयो कॉलेज, जो पहले क्या था, बारह तक का विद्यालय था, कर्नल वोल्टर अठारह सौ पचहत्तर अजमेर मेयो कॉलेज, वोल्टर अठारह सौ पचहत्तर मेयो कॉलेज, ठीक है। ब्यावर उन्नीस सौ उनतीस सनातन धर्म कॉलेज, ब्यावर उन्नीस सौ उनतीस सनातन धर्म कॉलेज, अजमेर उन्नीस सौ बयालीस Dayanand Anglo Vedic college, Dayanand Anglo Vedic college Ajmer में 1942 के अंदर। तो I hope ये याद हो गया होगा। फिर जयपुर का देखते हैं तो राम सिंह के समय में क्या था, अठारह सौ चौवालीस में पहला महाराजा स्कूल खोला गया, जिसे बाद में क्या बना दिया गया, महाराजा कॉलेज में परिवर्तित कर दिया गया। कब? अठारह में। फिर जोधपुर में अठारह सौ उनहत्तर में दरबार स्कूल खोला गया, जिसको बाद में जसवंत कॉलेज के नाम से जाना जाने लगा। फिर उदयपुर की बात करते हैं, एजेंट ईडन ने उदयपुर में अठारह में शंभू रतन पाठशाला महाराजा जिसे बाद में क्या बना दिया गया, महाराजा भोपाल कॉलेज बना दिया गया। बालिका शिक्षा के बारे में देखते हैं तो अठारह सौ छियासठ के अंदर उदयपुर में, जयपुर में और भरतपुर में कहाँ कहाँ सरकारी स्कूलें किसके लिए, बालिकाओं के लिए सरकारी स्कूलें खोला गया। कब? अठारह सौ छियासठ में। कहाँ कहाँ? उदयपुर, जयपुर, भरतपुर, उदयपुर, जयपुर, भरतपुर के अंदर। और कुछ स्कूल जो बालिका शिक्षा के स्कूल हैं और स्वतंत्रता से पहले खोले गए थे, उनमें से क्या क्या है? Hewson girls school Jodhpur, Savitri Ajmer, Savitri Sophia Ajmer में, सह वाली अजमेर में, महारानी नोबल्स बीकानेर के अंदर, महारानी नोबल्स बीकानेर, ह्यूसन जोधपुर, सावित्री सोफिया अजमेर के अंदर है। फिर शासक वर्ग के लिए जो स्पेशली शिक्षा चलाई गई थी उसके अंदर जयपुर के अंदर अठारह सौ छियासठ में नोबल स्कूल, जयपुर के अंदर अठारह सौ छियासठ में नोबल स्कूल, जो सिर्फ किन के लिए थी, शासक वर्ग के लोगों के बच्चों के लिए थी। और बीकानेर के अंदर अठारह सौ तिरानवे में वोल्टर नोबल स्कूल और उदयपुर में 1923 में भोपाल नोबल्स स्कूल, जो पादरी वाले लोग होते हैं उनको बोला जाता है नोबल्स, ठीक है। फिर ईसाई मिशनरी 1860 ब्यावर पहला स्कूल, ईसाई मिशनरी स्कूल 1860 में ब्यावर में पहला स्कूल था। ईसाई मिशनरी पहला स्कूल कहाँ खोला गया? ब्यावर अजमेर में 1860 में। 1950 के अंदर राजस्थान प्राथमिक व सॉरी राजस्थान प्रारंभिक व माध्यमिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर में था और उन्नीस सौ सत्तानवे में ये अलग कर दिए गए। उन्नीस सौ उनसठ में पंचायत राज व्यवस्था ठीक है, उसके अंदर क्या किया गया? इनको जो भी प्रारंभिक विद्यालय थे उनकी प्रबंध की व्यवस्था का दायित्व दिया गया। किसको? बीकानेर को इसका दायित्व दिया गया। एक जनवरी उन्नीस सौ अठानवे को प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर का काम शुरू हुआ। बीकानेर का काम शुरू हुआ। ये दोनों ही अलग अलग कर दिए गए थे, राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा और राजस्थान माध्यमिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर, इन दोनों का ही काम शुरू हो गया था। फिर फिर नेक्स्ट चलते हैं अपन राजस्थान शैक्षिक प्रबंध और प्रशासनिक। राजस्थान शैक्षिक प्रबंध और प्रशासनिक, तो सचिवालय स्तर पे हम बात कर तो देखते हैं कि अतिरिक्त जो मुख्य सचिव होता है वो आईएएस होता है, ठीक है। जो इसका क्या होता है, सर्वोच्च अधिकारी होता है। सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? आईएएस होता है, एक आईएएस होता है अतिरिक्त मुख्य सचिव, ठीक है। और उसके अधीन कौन होता है? फिर प्रमुख शासन सचिव होता है, ठीक है, इसके अधीन। फिर इसके अधीन ये भी क्या होता है, आईएएस ही होता है प्रमुख शासक शासन सचिव। फिर इसके अधीन होता है शासन सचिव, ठीक है। ये किसके स्तर पे? सचिवालय स्तर पे। निदेशालय स्तर पे सोच समझिए, ये सचिवालय कहाँ? जयपुर के अंदर, निदेशालय बीकानेर के अंदर, याद रखिएगा। निदेशालय स्तर पे अधिकारी होता है वो आईएएस होता है, ठीक है। निदेशक जो होता है वो कौन होता है? आईएएस होता है। निदेशालय है तो निदेशक होगा, कौन होगा? निदेशक। याद रखिएगा ये बातें छोटी छोटी। और फिर इसके बाद में हम बात करते हैं कि क्या करेगा ये, निरीक्षण और कार्यक्रमों का क्रियान्वयन करवाता है और इस शिक्षा विभाग का विभागाध्यक्ष भी होता है ये। तो ये यहाँ तक आपको I hope समझ में आया होगा। 1950 में क्या था, प्रारंभिक और जो माध्यमिक शिक्षा निदेशालय था उन दोनों की स्थापना कहाँ हुई थी? बीकानेर के अंदर हुई थी। I hope ये याद हो गया होगा आपको अच्छे से। अब ये चीज़ याद करेंगे, देखो कैसे कि ये दोनों तो अपन को याद है कि राजस्थान माध्यमिक और प्राथमिक कह दो या प्रारंभिक कह दो, दोनों निदेशालय बीकानेर के अंदर है, ठीक है। सात निदेशालय हैं राजस्थान के अंदर। और प्राविधिक जोधपुर के अंदर है। प्राविधिक कहाँ है? जोधपुर में। तीन हो गए, दो बीकानेर एक जोधपुर। प्राविधिक जो तकनीकी शिक्षा निदेशालय है जोधपुर के अंदर है। बाकी जितने भी हैं वो सारे कहाँ हैं? जयपुर में। जैसे सतत साक्षरता राजस्थान कॉलेज शिक्षा निदेशालय, राजस्थान संस्कृत शिक्षा निदेशालय, राजस्थान पंचायत शिक्षा पंचायती राज शिक्षा निदेशालय और भाषा और पुस्तकालय निदेशालय, ये सारे कहाँ हैं? जयपुर में। जोधपुर में तकनीकी का है एक, और प्रारंभिक और माध्यमिक जो शिक्षा निदेशालय है वो बीकानेर के अंदर है। तो I hope ये अच्छे से याद हुआ होगा आपको। अब बात करते हैं शिक्षा के नौ विभाग है। उदयपुर, तो उदयपुर के अगर हम नीचे बात करें राजस्थान की तो डूंगरपुर, बांसवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़ चित्तौड़, प्रतापगढ़ और ये उदयपुर, ये कितने हैं? देखिए छः छः डिस्ट्रिक्ट आ गए। कौन कौन से? राजसमंद, उदयपुर, बा डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और चित्तौड़गढ़, ये छः यहाँ पे हो गए। किसके अंदर हुआ ये? उदयपुर हुआ। क्या उदयपुर संभाग हुआ? कोटा की बात करते तो ये कोटा का पार्ट हो गया यहाँ पे। कौन कौन? झालावाड़, बारा बूंदी बारा बूंदी और कोटा, ये चार इसके अंदर हो गए। अजमेर की बात करेंगे तो नागौर, टोंक नागौर, टोंक, भीलवाड़ा और अजमेर, ये चारों का ये यहाँ रहता है। भरतपुर की बात करेंगे तो ये भी धौलपुर, करौली, भरतपुर और सवाई माधोपुर। जयपुर की बात करेंगे तो अलवर, जयपुर, दौसा, जयपुर, अलवर, दौसा। जोधपुर की बात करेंगे तो ये तीन है यहाँ पे, ठीक है, साइड में ऐसे ऐसे करके। तो यहाँ पे जैसलमेर, जोधपुर और बाड़मेर। चूरू, झुंझुनू, सीकर, चूरू, झुंझुनू, सीकर, पाली, सिरोही, जालोर, पाली, सिरोही, जालोर और बीकानेर के अंदर गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर। तो सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट वाला संभाग कौन सा है? उदयपुर है। और सबसे छोटा, छोटे तो फिर तीन तीन के तो बहुत हैं पेयर, ठीक है, चार वाले तीन हैं और तीन वाले पाँच हैं, तो नौ संभाग हो गए। चलो फिर आगे देखते हैं। और अगर इनकी बात की जाए फिर कि ये चार चार हो गए तीनों के अंदर और इनके अंदर क्या हो गए, तीन तीन हो गए। अब सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला संभाग जो रहेगा, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल इसका है, ठीक है। और सर्वाधिक जिलों वाला पूछा जाए तो सर्वाधिक जिले किसमें हैं, इसके अंदर है। ये बात यहाँ याद रखनी है। प्रारंभिक शिक्षा विभाग की बात करें तो बीकानेर में 1950 में क्या थे, प्रारंभिक और माध्यमिक दोनों एक साथ थे, लेकिन क्या किए उन्नीस सौ सत्तानवे में दोनों अलग हो गए। और उन्नीस सौ उनसठ में अपन ने पीछे पढ़ा है, उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी, जिसके अंदर क्या हुआ था कि जितने भी ग्रामीण विकास और पंचायती विभाग के क्या करेंगे, विद्यालयों का प्रबंधन करेंगे, उनका दायित्व किसको दे दिया गया था, पंचायती राज व्यवस्था के अंडर में ग्रामीण विकास और पंचायती विभाग को सौंप दिया गया था। 2001 में क्या हुआ, 2001 में ग्रामीण क्षेत्र की जो भी प्राथमिक शिक्षा का निदेशालय था वो प्रारंभिक शिक्षा के द्वारा किया जा रहा था। किसके द्वारा किया जाता था? निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा के द्वारा किया जा रहा था। दो अक्टूबर, दो अक्टूबर 2010 को पंचायती राज संस्थाओं को स्थानांतरित कर दिया गया। कौन सी? इनको स्थानांतरित कर दिया गया, लेकिन शिक्षा विभाग ही रखा गया उनको। क्या रखा गया? शिक्षा विभाग, जो प्राथमिक शिक्षा विभाग था उसके अंडर में ही इसको रखा गया।
ठीक है तो इनकी स्थापना कब हुई अलग? एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसने स्वतंत्र रूप से काम करना शुरू कर दिया था। अब इसके बारे में अगर हम बात करें तो ये करता क्या क्या है? प्रबंधन करेगा, प्रशासन करेगा, प्रारंभिक शिक्षा का विस्तार करेगा, अनौपचारिक शिक्षा एवं साक्षरता को बढ़ावा देगा, प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षिक गतिविधियों का विकास करेगा, प्रारंभिक शिक्षा पर धनराशि का नियोजन करेगा और जितनी भी नीति का निर्धारण वगैरह जो करेगा वो यही करेगा, क्रियान्वयन भी यही करेगा। इसके बाद में इसकी जो संस्थाएँ हैं, एक राजकीय संस्था होती है और एक स्वायत्तशासी संस्था होती है। तो चार चार है दोनों के अंदर तो ये भी याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि निदेशालय प्राथमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के अंदर, ठीक है। एक ये कैसी संस्था है? राजकीय संस्था है। निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर अधिकारी आईएएस होता है, प्रबंधनकर्ता प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी होता है। फिर निदेशालय साक्षरता और सतत जयपुर के अंदर है, याद ही है, लेकिन है कैसा? राजकीय संस्था है। पंजीयक शिक्षा विभाग परीक्षाएँ बीकानेर के अंदर है। और क्या है इसके अंदर? जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान डाइट, ठीक है। तो ये डाइट भी कहाँ है, ज़रा मुझे कमेंट करके बताइए डाइट कहाँ है, ठीक है। आगे तो वैसे अपन को पढ़ना ही है। फिर देखिए, निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर में आईएएस काम करता है, प्रबंधन प्रारंभिक शिक्षा करता है। State literary mission authority SALMA, ठीक है, इसके अंडर में काम करता है। फिर साक्षर भारत कार्यक्रम 8 सितंबर 2009 को बुनियादी बुनियादी साक्षर कार्यक्रम एमएचआरडी 15 वर्ष से बड़ी आयु के लिए ये शुरू किया गया था। सतत साक्षरता और सतत शिक्षा मतलब सबको शिक्षा दी जाएगी। इक्वी इक्विवेलेंसी प्रोग्राम 2004 अजमेर व सीकर में इसके अंडर में चलाया गया था। अब बात करते हैं पंजीयक शिक्षा विभाग की परीक्षाएँ बीकानेर। शिक्षक परीक्षण परीक्षा B S T C D L D L Ed और उसकी जो प्रथम और द्वितीय वर्ष की जो परीक्षाएँ होती है वो कौन कराता है? पंजीयक शिक्षा विभाग बीकानेर करवाता है, ध्यान रखिएगा। संगीत भूषण संगीत प्रभाकर की दोनों सालों की परीक्षाएँ भी यही कराता है। एस सी एस टी प्रतिभाव प्रतिभावान जो भी छात्रवृत्ति परीक्षाएँ हैं वो सारी वरिष्ठ संस्थाएँ कौन करवाता है? पंजीयक शिक्षा विभाग परीक्षाएँ बीकानेर द्वारा करवाई जाती हैं। जिला शिक्षा व प्रशिक्षण संस्थान डाइट। अब देखिए इसके अंदर क्या है पंजीयक शिक्षा विभाग में पत्राचार शिक्षण प्रशिक्षण के जो पेपर लगते हैं वो भी यही कराते हैं। जिला स्तरीय अधिगम मूल्यांकन परीक्षा पांचवी बोर्ड भी कौन कराता है? बीकानेर करवाता है, ध्यान रखिएगा। अब स्वायत्तशासी कौन कौन सी हैं? राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद जयपुर में, परिषद जयपुर में और प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान निदेशालय पूछ लिया जाए तो वो बीकानेर के अंदर, परिषद जयपुर के अंदर तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में बनी थी। 2018-19 में क्या है? राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद, राजस्थान शिक्षाकर्मी बोर्ड जयपुर, राजीव गांधी स्वर्ण जयंती पाठशाला कार्यक्रम छः से चौदह वर्ष के बच्चों को जो क्या है दुर्गम क्षेत्र में रह रहे हैं उनके लिए इसको क्या बनाया गया है, इस बोर्ड को बनाया गया है। राजस्थान शिक्षा कर्मी बोर्ड जयपुर को बनाया गया है कि जो छः से चौदह जो आरटी के अंदर ये तो प्रावधान कर ही दिया गया है कि सारे बच्चों को शिक्षा मिले, स्पेशली जो छः से चौदह वर्ष के बच्चे हैं उनके लिए। तो जो दूर रह रहे हैं, जो पहुंच नहीं पा रहे हैं, ऐसे बच्चों के लिए राजस्थान शिक्षा कर्मी बोर्ड जयपुर के द्वारा यहाँ प्रावधान किया जा रहा है। राजस्थान मदरसा बोर्ड जयपुर सत्ताईस जनवरी 2003 वंचित विद्यार्थी जो हैं, बच्चे जो हैं, उनको आधुनिक शिक्षा दी जाए। और अध्यक्ष कौन है? राज्य सरकार मनोनीत करती है। अध्यक्ष कौन मनोनीत करती है? राज्य सरकार। और पंद्रह मनोनीत सदस्य इसके अंदर काम करते हैं। राज्य, राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल जयपुर, मतलब पुस्तकों का जो भी मुद्रण वितरण कार्य जो भी होता है राजकीय का, वो सारा कहाँ होता है? जयपुर के अंदर होता है। तो ये सारी क्या है? स्वायत्तशासी है। कौन कौन सी स्वायत्तशासी? एक तो प्रारंभिक शिक्षा परिषद, शिक्षाकर्मी बोर्ड, राजस्थान मदरसा बोर्ड और राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक इसके अंदर स्वायत्तशासी हैं। फिर हम बात करेंगे किसकी? राजस्थान के माध्यमिक की। इसके अंदर एक में तीन है और एक में पाँच है। तो राजकीय में कौन कौन से? माध्यमिक निदेशालय जो रहेगा वो बीकानेर के अंदर रहेगा, आरएस अधिकारी रहता है, प्रबंधकर्ता और विभागाध्यक्ष होते हैं इसके अंदर। और राजकीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय कहाँ है? जोधपुर के अंदर। शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय जोधपुर में B P Ed, C P Ed और एम पी एड करवाने के लिए। उच्च शिक्षा अध्ययन, उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान Ajmer I A S E Bikaner और अजमेर के अंदर है ये। कहाँ? बीकानेर अजमेर में बीएड निदेशालय कॉलेज के अधीन काम करते हैं। और क्या है स्वायत्तशासी संस्थाएं कौन कौन सी है? राजस्थान माध्यमिक शिक्षा परिषद जयपुर, कब? तीन फरवरी 2009। रमसा राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान व माध्यमिक शिक्षा में गुणवत्ता व मात्रात्मक ढांचे में सुधार का उद्देश्य है। ठीक है, ये हो गया एक तो किसका? शिक्षा परिषद का। याद रखिएगा ये एक एक लाइनें हैं, मैं जल्दी जल्दी सिर्फ रिवीजन करवा रही हूँ और चुपचाप बैठ के सिर्फ पढ़ते जाइए ताकि अपना जो भी है मनोबल वो बढ़ता जाए कि हाँ हम कवर कर रहे हैं, हम एक टॉपिक एक वीडियो के अंदर जल्द ही कवर कर रहे हैं। Rajasthan state open school Jaipur 21 मार्च 2005 के अंदर R S S O Rajasthan school open, Rajasthan state school open ओपन स्कूल रे, क्या हो रहा है पता ही नहीं। उन्नीस सौ अट्ठावन अधिनियम के तहत स्थापना हुई थी। एकलव्य भवन जयपुर के अंदर इसका मुख्यालय है और वाक्य क्या है, सभी तक सबके लिए। बालिका शिक्षा फाउंडेशन जयपुर में है, भारत स्काउट गाइड जयपुर के अंदर है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड भी कहाँ है, अजमेर में है। तो ये याद होना होना चाहिए आपको कि जयपुर के अंदर चार है और एक अजमेर के अंदर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है। पाँचवीं की बोर्ड कौन कराता है, बीकानेर करवाता है। कौन करवाता है, बीकानेर करवाता है। कौन सा बीकानेर, पंजीयक शिक्षा विभाग परीक्षाएँ करवाता है और आठवीं का भी बीकानेर में ही होता है। और माध्यमिक का कहाँ होता है, तो माध्यमिक का अजमेर के अंदर होता है। नेक्स्ट देखिए, फिर नेक्स्ट में अपन बात करेंगे राजस्थान स्कूल शिक्षा विभाग। तो राजस्थान में प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा विभाग को एकीकृत किया गया, ठीक है, एकीकृत किया गया। नेक्स्ट देखिए फिर कि क्या है, एकीकृत शिक्षा संकुलों में स्कूल शिक्षा विभाग के ब्लॉक, जिला, संभाग स्तरीय कार्यक्रमों का पुनर्गठन किया गया। और 28 जनवरी 2017 को क्या हुआ कि पंचायत रिसोर्स सेंटर पदेन पंचायत प्रारंभिक शिक्षा पीईओ। देखिए इसके अंदर क्या है, 28 जनवरी 2017 को क्या किया गया कि जितने भी गांव पंचायत है, गांव पंचायत है उसके अंदर आदर्श विद्यालयों को resource centre, panchayat resource centre और उनके प्रिंसिपल जो है, प्रधानाचार्य जो हैं, प्रिंसिपल, ठीक है, वो क्या है, पदेन पंचायत प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी उनको बनाया गया। पंचायत रिसोर्स के अंदर तो क्या किया गया, जितने भी गांव पंचायतों के जो भी आदर्श विद्यालय उनको पीआरसी बनाया गया और उनके प्रधानाचार्य को पीईओ बनाया गया। फिर बात करते हैं ब्लॉक स्तरीय एकीकृत स्कूल। एकीकृत स्कूलों को, संकुलों का क्या स्थापना कब हुई, 8 अगस्त 2018 में। एकीकृत शिक्षा संकुलों की स्थापना 8 अगस्त 2018 में की गई। ब्लॉक स्तरीय एकीकृत स्कूल शिक्षा, एक मिनट ये देखिए, एसएसए सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान, रमसा क्या है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, और टीई क्या है, टीचर एजुकेशन। इन सबको कब एकीकृत किया गया, 2018-19 में, और क्या बना दिया गया, समग्र शिक्षा अभियान इसको बना दिया गया। ये किसकी बात कर रहे हैं हम, स्कूल शिक्षा विभाग की। देखिए स्कूल शिक्षा विभाग और एक सिविरा पत्रिका का भी आयोजन किया गया था। तो सिविरा में कब इसका प्रकाशन 1960 से होता था, सिविरा का, सिविरा का प्रकाशन एक पत्रिका है, 1960 में इसका प्रकाशन हो से होता है। और इसमें क्या होता है कि जो भी बीकानेर संभाग है ना, वो इसकी निदेशक निकाल, निदेशालय निकालता है और मासिक पत्रिका है ये। और इसके अंदर जितनी भी सूचनाएं वगैरह होती है, इसके अंक कितने होते हैं, 11 अंक के होते हैं, मतलब 11 पुस्तकें आती हैं और सारी इन्फॉर्मेशन लिखी होती है। निकालता कौन है, बीकानेर निकालता है ये, ठीक है। इतना क्लियर है आपका। अब ब्लॉक स्तरीय एकीकृत शिक्षा संकुलों में क्या क्या आता है, देखिए B E C B E O, C B E O, B R C F, ये याद रखना।
बस इतना ही याद करना और यही अपना काम बना देगा। समसा, ठीक है, B E O, A C B E O, A C B E O, P E O, व्याख्याता और कौन, सी डब्ल्यू एस एन, ये क्या है, इसके अंदर सहयोगी हैं, ठीक है। सबसे पहले तो इसके अंडर में ये आते हैं, ठीक है, फिर इनके अंडर में ये आते हैं। इनको याद करना ही पड़ेगा, रटना ही पड़ेगा। पीईओ कौन होता है, यहाँ पे प्रधानाचार्य होता है। ए सी बी ई ओ कौन होता है, प्रधानाचार्य के समकक्ष होता है। बी ई ओ भी प्रधानाचार्य के समकक्ष होता है। ये प्रथम पद पे, फिर वो द्वितीय पद पे और फिर व्याख्याता आ ही जाता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे जिला पे, तो कितने हैं, तैंतीस। कितने, तैंतीस। उसके बाद में हम बात करते हैं सेम यही चीज़ें हैं, आपको याद करनी पड़ेगी ये यहाँ पे। फिर देखिए प्रारंभिक मुख्यालय, माध्यमिक मुख्यालय और ये सब पढ़ना ही पड़ेगा, याद कर लो। समन्वय, डाइट प्राचार्य, संयुक्त निर्देशिकरण, J D A, D E O, शारीरिक शिक्षा अधिकारी, संस्थापन अधिकारी जो हेडमास्टर होता है, और राज्य में R S C E R T Udaipur में R S C R C S C E. तो ये क्या है, राजस्थान स्कूल परिषद ये है, ये इनके अधीन में काम करते हैं। सीमेट क्या है, स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशनल, दूसरा कलर ले लेते हैं एक बार, state state institute of educational management and training, management and training. तो जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी उन्नीस सौ छियासी की, उसके अंदर ये क्रियान्वयन के लिए क्या किया गया, प्रोग्राम ऑफ एक्शन, ठीक है, प्रोग्राम ऑफ एक्शन उन्नीस सौ बानवे में एक कार्यक्रम चलाया गया और जिसमें इसकी स्थापना कहाँ की गई, सीमेट की, गोनेर जयपुर के अंदर, गोनेर जयपुर के अंदर इसकी स्थापना की गई। उद्देश्य क्या है, शैक्षिक नियोजन, शोध, प्रबंध, प्रशिक्षण व अधिकारियों में प्रबंध क्षमता, दक्षता को विकसित करना इसका क्या है, उद्देश्य, उद्देश्य रहेगा। 2011 में राज, राज, राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद के अंतर्गत 2012-13 बजट की घोषणा में भी स्वतंत्रता है, इसको रजिस्ट्रीकरण करता है सितंबर 2012 के अंदर इसका, ठीक है। इस संस्था का रजिस्ट्री रजिस्ट्रीकरण कब होता है, 2012 सितंबर माह में। और एक्ट कौन सा था, सोसाइटी एक्ट उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत। अधिकारी कौन, निदेशक आर एस होता है। विभागाध्यक्ष कौन, उपनिदेशक समन्वयक होता है। एसोसिएट एसोसिएट प्रोफेसर कौन होता है, डीईओ का समकक्ष होता है। फिर नेक्स्ट चलिए तो संस्थागत नियोजन के बारे में पढ़ेंगे। संस्थागत नियोजन, नियोजन करना मतलब प्लानिंग, ठीक है। सबसे पहले मुदालियर शिक्षा आयोग बावन तिरपन की सिफारिश पर योजना का नाम पड़ा और योजना का नाम क्या रखा गया, फिर क्या रखा गया? विद्यालय समूहन योजना। विद्यालय समूहन योजना किसकी सिफारिश पर? मुदालियर शिक्षा आयोग की। सफल बनाने की शुरुआत किसने की? कोठारी शिक्षा आयोग चौंसठ अड़सठ ने, ठीक है, चौंसठ अड़सठ में, ठीक है। शिक्षा विभाग राजस्थान में अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ में योजना की रूपरेखा निर्धारित कर प्रकाशित किया गया। बहत्तर तिहत्तर से अनिवार्य बन गई है, बहत्तर तिहत्तर से अनिवार्य बन गई। तीन घटक है, समाज, व्यक्ति और संस्था। क्षेत्र क्या है इसके? शैक्षिक, सहशैक्षिक, भौतिक और विविध। फिर देखिए आगे आरटीई 2009 की धारा 22, इसके अंदर क्या है? शिक्षा के लिए वार्षिक योजना विद्यालय प्रबंध समिति द्वारा तीन वर्ष के लिए बनाई गई है। कितने वर्ष के लिए? तीन वर्ष के लिए। और तीन वर्ष चलती है, फिर इसके अंदर चेंजेस आते हैं। उन्नीस सौ अड़सठ से ये चल रही है। कब से चल रही है ये? उन्नीस सौ अड़सठ से चल रही है। और जो फ्रैंकलिन है वो क्या कहते हैं, ये जो नियोजन है ना, फ्रैंकलिन कहते हैं जो नियोजन है वो क्या है, मील में पत्थर है, मील का पत्थर साबित हो रहा है, मील का पत्थर साबित हो रहा है। और इन्होंने ही तीन घटक बताए हैं, ये कौन से? समाज, व्यक्ति और संस्थान। किसने? फ्रैंकलिन ने ही इनके बारे में बताया है। तो I hope यहाँ तक आपका अच्छे से क्लियर हो गया होगा, अच्छे से समझ में आया होगा और रिवीजन भी हो गया होगा। फिर बात करते हैं शैक्षिक अब इसमें क्या होता है कि कुछ एजेंसियां होती है, एजेंसीज होती है, ठीक है। वो क्या काम करती है कि शिक्षक जो है उनके कार्यशैली में सुधार करती है, शिक्षकों की कार्यशैली में सुधार करती है। तो यहाँ पे कुछ आपको नीचे एजेंसियां दिख रही है जो भारत से कुछ प्रत्यक्ष रूप से जुड़ी हुई है, कुछ अप्रत्यक्ष रूप से जुड़ी हुई है। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो शैक्षिक अभिकरण है यूनेस्को, ठीक है। राष्ट्रीय स्तर पे कौन है? एम एच आर डी, मानव विकास, मानव संसाधन विकास, ठीक है। U G C, NUEPA, N C T E, N C R T, ये सब मैंने आपको पीछे बता दिए हैं इनके बारे में, इनकी डिटेल मतलब फुल फॉर्म वहाँ देख लीजिएगा। C I V E, N I E, C I E T, R I E, ये क्या है, किसके अंडर में आते हैं? एन सी आर टी के अंडर में आते हैं। और राज्य स्तर में क्या है? सीरत, R S C R T, क्या है? सीरत और R C R T. I A S के बारे में पढ़ेंगे, दो कॉलेज है भारत में, उन्नीस उनतीस, राजस्थान में ओनली इसके आई आई ए एस सी के कितने कॉलेज हैं? दो कॉलेज हैं, वो भी बीकानेर और अजमेर के अंदर। सीमेट।
ठीक है। और सी टी ई आठ कॉलेज है। सी टी ई के राजस्थान में कितने? आठ कॉलेज है। डाइट के कितने हैं? कितने संस्थान हैं? तैंतीस। और बाइट के कितने हैं? चार। इसके अंदर देखिए डाइट और बाइट क्या करते हैं? प्राथमिक शिक्षा के शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण है ये। क्या है? एक चीज़ तो समझ में आ गई होगी कि किसके लिए है? प्रशिक्षणों के लिए है। किसके लिए? प्रशिक्षणों के लिए है। और इसके अंदर क्या है? प्रारंभिक शिक्षा के शिक्षकों के लिए डाइट और बाइट बना है। आई ए सी ई और सी टी ई ये क्या है? माध्यमिक शिक्षा के शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण है। जो बी एस टी और डी एल एड होते हैं वो क्या है? कौन करवाता है? डाइट और बाइट करवाते हैं। बी एड और एम एड कौन कराते हैं? I S A S E और सी टी ई करवाते हैं, जो राज्य स्तर पे होते हैं। नेक्स्ट देखिए फिर आई ए एस ई क्या है? ठीक है, देखते हैं इसके बारे में कि institute of advance study in education, institute of advance study of education, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी, शिक्षा, शिक्षक शिक्षा व प्रशिक्षण में गुणात्मक सुधार, सर्वोच्च स्तर की शिक्षा, इसके क्या है? कुछ कार्य हैं। इसका कह सकते हैं एक तरीके से मोटिव है। सर्वोच्च स्तर की शिक्षा देनी है। किसको देनी है? बंदों को जो बी एड एम एड वगैरह कर रहे हैं। ये तो अपन ने समझ लिया है कि ये बी एड और एम एड करने वालों के लिए हैं। और राजकीय उच्च अध्ययन शिक्षण संस्थान बीकानेर, राजकीय उच्च अध्ययन शिक्षण संस्थान बीकानेर और अजमेर दो ही जगह है, ये मैंने आपको बता दिया है। बीकानेर के अंदर कब? 1940 पहला संस्थान था। 1956 में क्या आया यहाँ पे? बीएड में, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में बीएड स्तर की मान्यता मिली, एमएड स्तर की मिली और राजस्थान को कब मिली? 1970 के अंदर। तो बीएड स्तर की बीकानेर को उन्नीस सौ छप्पन में और एमएड को, एमएड स्तर की मान्यता राजस्थान में 1970 में आई। सितंबर 1980 में आईएएसई बना, क्या बना? आईएएसई, राजकीय उच्च अध्ययन शिक्षण संस्थान बीकानेर बना। और प्रशिक्षण, सॉरी, ये ये दोनों जो बीएड और स्तर की जो मान्यता आई थी तब ये 1980 में बना। प्रशिक्षण कार्य क्षेत्र कितने हैं? 16 जिलों में। वाक्य क्या है? सा विद्या या विमुक्ते। बीकानेर राज्य उच्च अध्ययन, राजकीय उच्च अध्ययन शिक्षण संस्थान बीकानेर का वाक्य क्या है? सा विद्या या विमुक्ते। अजमेर की बात करें, स्थापना 1941 में, राजस्थान का दूसरा और 17 जिलों के अंदर है ये, ठीक है, आता है अजमेर के अंडर में है। और अजमेर के अंदर जो प्रधानाध्यापक और जो प्रधानाचार्य जो होते हैं वो कितने जिलों से हैं? 17 जिलों से हैं। और बीकानेर के अंदर वो कितने हैं? 16 जिलों से इसके अंदर कार्मिक होते हैं जो प्रशिक्षण देने का काम करते हैं। क्या काम करते हैं ये? 14 जिलों से, 16 जिलों से और इसमें 17 जिलों से जो आते हैं कार्मिक, कार्मिक होते हैं, वो क्या करते हैं? प्रशिक्षण देने का काम करते हैं। एक गांधी विद्या मंदिर सरदारशहर के अंदर था, गांधी भवन उदयपुर की आई ए एस सी मान्यता समाप्त कर इन्हें क्या बना दिया गया? सी टी ई इन्हें बना दिया गया है। क्या कब? एक तो ये कहाँ है? चूरू के अंदर। गांधी विद्या मंदिर सरदारशहर चूरू के अंदर जो है और गांधी भवन उदयपुर के अंदर है, दोनों ही आई ए एस सी की मान्यता थी इनके पास और इनको समाप्त कर दिया है। और राजस्थान में सिर्फ कितने हैं? दो हैं, एक बीकानेर में और दूसरा अजमेर के अंदर है। नेक्स्ट देखिए फिर इसका वाक्य रह गया। वाक्य देखिए, वांग में तप उच्यते, वांग में तप उच्यते इसका वाक्य है किसका? अजमेर का। और उसका क्या है? सा विद्या या विमुक्ते। अब आती है R R S C R R S C E R T Udaipur की बात। N C N C E R T जो काम करता है राष्ट्रीय स्तर पर शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण का जो कार्य एन सी आर टी राष्ट्रीय स्तर पर करता है वो राज्य स्तर पर कौन करता है? R S C R T Udaipur करता है, अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद और राष्ट्रीय स्तर पर एन सी आर टी। तृतीय पंचवर्षीय जो योजना थी उसके अंदर क्या हुआ था कि उन्नीस में राजस्थान में राज्य शिक्षा संस्थान उदयपुर की स्थापना की गई थी, राज्य एस I E की स्थापना की गई थी। मेहरोत्रा जो समिति थी, आर सी मेहरोत्रा जो समिति थी सीरत, 11 नवंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को उदयपुर में इसकी स्थापना की गई। कहाँ की गई? उदयपुर में इसकी स्थापना की गई सीरत की। किसकी? सीरत की। स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन तो है ही ये, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं आगे कि पुनर्गठन कब हुआ उसका। 14 अगस्त 2018 को इसका पुनर्गठन हुआ, हो गया और इसका नया नाम क्या रखा गया? R S C E R T रखा गया, जो क्या है एक स्वायत्तशासी संस्थान है। जो एस I E है ना, उसका पुनर्गठन हुआ कब? 14 अगस्त 2008। सीरत का पुनर्गठन 14 अगस्त 2008 को हुआ। नया नाम रखा गया R S C E R T और स्वायत्तशासी संस्था है। लोगो क्या है? लोगो में क्या है? राजस्थान का मानचित्र है और उसके अंदर सफ़ेद हंस है। वाक्य क्या है? उद्बुद्धे ध्वम समनसः सखाय, उद्बुद्धे ध्वम समनसः सखाय इसका आदर्श वाक्य है। और उद्देश्य क्या है इसके अंदर? गुणात्मक सुधार लाना, गुणात्मक सुधार लाना और जो भी समाधान, जो भी चुनौतियां हैं उनका समाधान निकालना इस गठन का क्या है उद्देश्य है। और ये किसके अंडर में आता है? एम एच आर डी के अंडर में आता है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंडर में आता है। तो पुनर्गठित कब? 14 अगस्त 2008 को। और सीरत की स्थापना कब हुई? 11 नवंबर दो हज़ार, ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को इसकी स्थापना हुई। नेक्स्ट देखिए डाइट के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे अभी हम? डाइट के बारे में पढ़ेंगे। District institute of education and training, शिक्षा, जिला शिक्षा व प्रारंभिक शिक्षा संस्थान। राधा कृष्णन आयोग उन्नीस सौ उनसठ, मुदालियर आयोग उन्नीस सौ बावन, कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौंसठ और छियासठ के अंदर, ठीक है, ये क्या थे? जिला स्तर पर शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान की सिफारिश की गई थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी एम एच आर डी नवंबर अठारह सौ उनसठ, पिंक गाइड बुक प्रकाशित की गई थी। फिर देखिए इनकी सिफारिश पे इसकी स्थापना तो कर दी गई और फिर क्या है उन्नीस सौ अट्ठासी में डाइट की स्थापना की गई। एम एच आर डी ने क्या किया, नवंबर उन्नीस सौ नवासी को पिंक गाइड बुक को प्रकाशित किया और पूरे भारत में ये बुक थी। और इसका आधार क्या था कि सेवा पूर्व और जो सेवारत शिक्षक प्रशिक्षणों के आयोजन के लिए जो नियोजन की रूपरेखा निर्धारित की गई है। डाइट का संबंध है किससे? एन सी ई आर टी और न्यूपा से है। वर्तमान में तैंतीस डाइट हैं। एक क्या है? राजकीय संस्कृत शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय जयपुर में है और एक अल्प भाषाई शिक्षक प्रशिक्षण अजमेर में है। पंद्रह निजी प्रशिक्षण विद्यालय हैं और दो सौ उन्नीस क्या हैं? निजी एस टी सी विद्यालय हैं। ठीक है, किसके अंडर में है ये सारे? R S C I T और न्यूपा के संबंध में जो भी डाइट काम करती है उसके अंडर में ये विद्यालय संचालित किए जा रहे हैं। और इनके देखिए मेन काम क्या है कि प्रशिक्षण और शिक्षण देना किसको, और जो भी जो भी शिक्षक हैं उनको, और साथ में इनकी संस्थान जो है वो प्रारंभिक शिक्षा है ना, उनके, उनका क्या किया जा सके, उनका सार्वजनिकरण किया जा सके, इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ये आया है हमारे यहाँ। और सिफारिश किसने की? राधा कृष्णन आयोग, मुदालियर आयोग, कोठारी आयोग और राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी और एम एच आर डी नवंबर में इन्होंने ये पुस्तक प्रकाशित करी। ठीक है, यहाँ तक हो गया अपना। फिर हम बात करते हैं विभाग कितने हैं? आठ विभाग हैं। प्रशासनिक विभाग है वो एक है, अकादमिक कितने हैं? सात हैं। अकादमिक कितने हैं? सात हैं। सेवा पूर्व शिक्षक शिक्षा P S T E, P S T E. ठीक है, इसके जो अकादमिक हैं इनके विभाग ये किए गए हैं दो। सेवा पूर्व में पी एस टी ई आता है और सेवारत में डब्ल्यू ई मतलब वर्क एक्सपीरियंस, वर्क एक्सपीरियंस कार्यानुभव विभाग आता है इसके अंदर। मतलब शिक्षकों को उनकी सामग्री का मूल्यांकन करना, उपकरणों का निर्माण करना, उनके शिक्षक अधिगम जो सामग्री है उनका निर्माण करना, ये सब किसमें है? डब्ल्यू ई में, वर्क एक्सपीरियंस में। डी आर यू में क्या है? ये क्या है? District resource unit, district resource unit है। इसके अंदर क्या होता है? इसके अंदर जो भी क्या रहता है, किस योजनाओं का निर्माण किया गया है उनको लागू करना होता है। जैसे जनसंख्या शिक्षा, किशोरावस्था शिक्षा, इन सभी को क्या करना है, जिला स्कूल एड्स का शिक्षा कार्यक्रम संबंधी प्रशिक्षण को व्यवस्था करना है, उनकी, उनको नॉलेज देना है, महिला सशक्तिकरण को बढ़ाना है। ये कौन करता है? डी आर यू करता है। I F I C क्या है? I F in service programme field intro introduction है क्या? इंट्रोडक्शन इनोवेशन, सॉरी क्या है? इंटरेक्शन और इनोवेशन, इंटरेक्शन और इनोवेशन कोऑर्डिनेशन। हिंदी में बोले तो इसको सेवारत कार्यक्रम क्षेत्रीय अंतःक्रिया एवं नवाचार समन्वय विभाग। इसके अंदर क्या होता है कि जो भी वाकपीठ वगैरह, जो भी वार्षिक योजनाएँ जो बनाते हैं, वार्षिक पंचांग हम कह सकते हैं, वार्षिक पंचांग वगैरह जो तैयार किए जाते हैं वो इसके अंडर में किए जाते हैं, ठीक है। और त्रैमासिक बैठक भी होती है इसके अंदर। सी एम डी सी की बात की जाए तो क्या है? कैरिकुलम पाठ्यक्रम, मटेरियल डेवलपमेंट और एजुकेशनल टेक्नोलॉजी, पाठ्यक्रम सामग्री विकास एवं मूल्यांकन प्रभाव, ठीक है। तो इसके अंदर तो ये मूल्यांकन वगैरह किया जाएगा, जितनी भी निदानात्मक परीक्षण है, उपचारात्मक शिक्षण है, उन सभी की कार्य योजना इसमें तैयार की जाएगी। और क्या है, मूल्यांकन के जितने भी उपकरण वगैरह हैं वो इसके अंदर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। प्रश्न पत्रों का निर्माण इसके अंदर, ये याद रखिएगा, प्रश्न पत्रों का निर्माण इसके अंदर करवाया जाएगा, ठीक है। इसके बाद में हम बात करते हैं ईटी की। ईटी क्या है? शैक्षिक प्रौद्योगिकी, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी है। इसके अंदर क्या होता है कि टेक्नोलॉजी मतलब जो भी दृश्य श्रव्य सामग्री है, जो ओनली दृश्य सामग्री है, श्रव्य सामग्री है, इन सबको प्रोवाइड कराना, इनको देखना, इनके जो संप्रेषण है उनको प्रभावी सिद्ध करना। पी एंड एम क्या है? योज प्लानिंग और मैनेजमेंट, ठीक है। तो जो भी ना एकत्रित डा, डाटा वगैरह है उसको डाइट एवं जिला योजना में सहयोग करना होता है, ठीक है। प्रधानाचार्य जो होता है, अध्यापक जो होता है, विद्या संकुल, विद्या योजना आदि का आयोजन भी इसी के अंदर किया जाता है। लेब एरिया का चयन भी किया करने का प्रयास किया जाता है। जो कार्यक्रम सलाहकार समिति होती है वो भी क्या करती है, दो बार पुस्तकालय सलाहकार समिति का क्या करती है, गठन करती है और बैठकों का एक वर्ष में एक बार आयोजन करती है। तो ये हमारी बात हुई किसकी, विभाग की, किसके विभाग की, डाइट के विभाग की। और इसमें आठवीं बोर्ड का जो पैटर्न परीक्षाओं का संचालन भी होता है वो भी डाइट के अंडर में ही होता है। टीचर की प्रोफाइल और अंतराल जो चक्कर होता है वो भी इसी के अंदर होता है। और इसके अंदर कार्य क्या-क्या किए जाते हैं डाइट के अंदर, तो डाइट के अंदर जो कार्य किए जाते हैं एक बार वो देख लेते हैं जल्दी से।
नया ही पेज लेना पड़ेगा। प्रशिक्षण दिया जाता है, ठीक है। और वो कैसा, सेवा से पूर्व भी और सेवा काल में भी परामर्श और सहायता दी जाती है, नवाचार बढ़ाया जाता है, अनुसंधान और सेवा के बारे में जानकारी दी जाती है, सामग्री का विकास किया जाता है, जो पुरानी नई नई सामग्रियाँ इसके अंदर लाई जाती है, शैक्षिक तकनीकों का भी यूज़ किया जाता है, शैक्षिक तक, तकनीकों का यूज़ किया जाता है, जागरूकता बढ़ाई जाती है, जागरूकता बढ़ाई जाती है, अधिगम जो केंद्र होता है, अधिगम केंद्र के रूप में देखा जाता है इसके अंदर। और क्या है, नोडल एजेंसी, नोडल एजेंसी जो क्या है, कक्षा पाँच और आठ का मूल्यांकन कार्य करती है। क्या करती है, कक्षा पाँच और आठ का मूल्यांकन करवाती है, मूल्यांकन करवाया जाता है इसके अंदर। डाइट माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो है नोडल एजेंसी कौन करवाता, कौन है, बीकानेर। कौन करवाता है, ये दोनों बीकानेर करवाते हैं, ध्यान रखिएगा, बीकानेर। शोध कार्य भी करवाया जाता है, शोध कार्य इसके अंदर होता है, प्रशिक्षण, प्रशिक्षण और कार्यशाला इसके अंदर होता है, प्रकाशन कार्य होता है, प्रकाशन कार्य, प्रसार कार्य, प्रसार कार्य और समलंबन, समलंबन जो ना अच्छा काम करते हैं उनको अच्छे से स्वावलंबन विशेषज्ञों को प्रदान किया जाता है। ग्रीष्मकालीन कार्यक्रम जो होते हैं, ग्रीष्मकाल में क्या कार्यक्रम की आयोजना होगी वो भी ये देखता है। तो ये तो बात होगी डाइट की। तो डाइट के अंदर इसके साथ साथ काम कौन कौन करते हैं, देखिए R S C E R T भी आ गया, समसा भी आ गया, एम एच आर डी भी आ गया, N C E R T भी आ गया और न्यूपा भी आ गया। तो ये सब किसकी बात हो गई, डाइट की बात हमने कंप्लीट कर ली। तो I hope इतना सेशन आप लोगों को अच्छा लगा होगा।